नमस्ते, देखते हैं आपके पार्टनर कल रात किस एनर्जी में थे, क्या कुछ सोच रहे थे, उनके दिल दिमाग में आपको लेकर क्या ख्याल आ रहे थे, ठीक है। सबसे पहले जिन्होंने भी saccha pyaar किया है एक लाइक कर दो, ठीक है, और यूनिवर्स में ग्रैटिट्यूड सेंड करना आपको बिल्कुल नहीं भूलना है। स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। कल रात आपके पर्सन किस एनर्जी में थे, फोकस करना है आपको अपने पार्टनर के ऊपर। देखते हैं क्या कुछ आता है। ओके, सबसे पहले मैं बता दूं कि आपके पर्सन बड़े चिंतित थे। वो कोई भी वजह हो सकती है, लेकिन चिंता आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा सता रही थी कल रात, ठीक है गाइस। हो सकता है हो सकता है कि आपके पार्टनर पिछले कई दिनों से आपसे उम्मीद कर रहे हैं कि आप उनको कॉल करें, आप उनको मैसेज करें। देखो गाइस, आपके पार्टनर को ये जो ज़िंदगी चल रही है, ठीक है, आपके बिना जो इंसान जी रहा है, इसको लगता है कि ये भी क्या ज़िंदगी है, ये भी क्या जीना है, हर रात आपकी यादों में उसको तड़पना है। मतलब वो नहीं चाहता है कि ऐसा कुछ रहे, वो चाहता है ये सब कुछ बदल जाए। आपके पार्टनर के अंदर बहुत पावर है, ठीक है, और इसने अपने आप को कंट्रोल पूरी तरीके से कर लिया है। हर रात तड़पता है ये पार्टनर आपके लिए, लेकिन वो कभी भी आपकी तरफ आ, बात करने के लिए आगे नहीं बढ़ता है। इसने अपने आप के ऊपर कंट्रोल कर लिया है और जैसे ज़िंदगी जी रहा है आपके बिना, ये बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा उसको तकलीफ हो रही है। आपके पार्टनर हो सकता है कि मुझे ऐसा लगता है कि इस इंसान के अंदर पहले इतनी अवेयरनेस नहीं थी, लेकिन अब आपके पार्टनर के अंदर बहुत ज़्यादा अवेयरनेस बढ़ तो रही है, ठीक है। एक तरफ वो इंसान पास्ट में बहुत झूठ बोला आपके साथ, उसने हमेशा आपका फ़ायदा उठाने की कोशिश की। आपने खुद महसूस किया होगा कि अपने फ़ायदे की बात करता था, लेकिन अब इस इंसान को ये रियलाइज़ होने लगा है कि प्यार क्या होता है, saccha pyaar क्या होता है, ये आपने इस इंसान को सिखा दिया है। किसी का फ़ायदा उठाना, ठीक है, किसी के मजबूरी का या किसी की मासूमियत का फ़ायदा उठाना प्यार नहीं होता है। ये आपके पार्टनर को एहसास होने लगा है और यही सब कुछ आपके साथ हुआ है। पास्ट में आपके पार्टनर ने आपको बहुत ज़्यादा फॉर ग्रांटेड लिया था, आपके प्यार की, आपके भावनाओं की बिल्कुल कदर नहीं की। कल रात आपके पार्टनर को ऐसा लग रहा था कि वो जो कुछ भी कर रहा था वो कितना सब कुछ गलत कर रहा था। गाइस, यही तो बात है कि आपके पार्टनर अब आपके लिए कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहते हैं, लेकिन देखो अभी भी इस इंसान के अंदर इतनी अकड़ है कि खुद कॉल मैसेज नहीं कर रहा है, ठीक है। कल रात भी आपके पार्टनर का मन बहुत कर रहा था कि वो आपको मैसेज करे, वो इन जो दूरियां है उसको मिटाए, लेकिन नहीं, मुझे ऐसी एनर्जी तो नहीं आ रही कि आपके पार्टनर ने कल रात कॉल या मैसेज किया होगा आपको, ठीक है। तो अपने आप को कंट्रोल कर रहा था आपका पार्टनर।
ये इंसान प्लेफुलनेस की एनर्जी में आना चाहता है, पता है आपको, बहुत खुश रहना चाहता है, आपके साथ फ्लर्ट करना चाहता है, मुलाकात करना चाहता है, कहीं पर आपको डेट पर लेकर जाना चाहता है। सारे सपने सजा कर रखे हैं, लेकिन उन सपनों को पूरा करने का जो या तो हिम्मत नहीं है या तो खुद बढ़ना नहीं चाहते आगे खुद होकर, उसका ईगो, उसका एटीट्यूड बीच में आ जाता है। ऐसे भी कुछ लोग यहाँ पर है कि आपके पार्टनर का मन बहुत करता है आपसे बात करने को, लेकिन फिर पहले शुरुआत कौन करेगा, पर बड़ी प्रॉब्लम है। आपको करना चाहिए पहले शुरुआत, ऐसे आपका पार्टनर का मानना है। देखो, गलतियां भी इंसान खुद ही करे और इंतजार भी आपका खुद ही करे। ऐसा नहीं कि आपका पार्टनर आपकी तरफ वापस नहीं आएगा, डेफिनेटली आएगा, बहुत जल्दी आएगा। लेकिन देखो इनकी अकड़ तो देखो, कल रात भी आपसे कोई मैसेज रिसीव होगा इस उम्मीद में आपका पार्टनर था। मुझे ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर किसी से गाइडेंस लेने की भी कल रात बहुत कोशिश कर रहे थे, या तो वो किसी दोस्त से, दोस्त हो सकते हैं उनके जिनको वो गाइडेंस मांग रहा था, या तो कोई ऐसा क्लोज इंसान हो सकता है इनके जिनकी वो गाइडेंस लेने की कोशिश कर रहा था कि क्या उनको आपके साथ शादी करनी चाहिए, अगर करनी चाहिए तो फिर कब करनी चाहिए, ये सब कुछ गाइडेंस लेने की कोशिश ही इंसान बहुत ज़्यादा कर रहा था। शादी की बात यहाँ पर डेफिनेटली आ रही थी गाइस। आपके पर्सन आपके ऊपर विश्वास नहीं रख पा रहे, कोई तो ऐसी बात है, या तो वाइस वर्सा भी हो सकता है कि आप उस इंसान के ऊपर किसी बात के लिए विश्वास नहीं रखते हो, या शादी की बात ज़्यादातर हो सकती है कि आपको ऐसा लगता है कि ये शादी नहीं करेगा, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि प्यार तो भर भर के है इसके दिल में आपके लिए, बहुत ज़्यादा प्यार है और आपके बिना तड़प इसके दिल में बहुत ज़्यादा है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि दोनों का भी हो सकता है ईगो बैटल्स बहुत ज़्यादा हो इस रिश्ते में, क्योंकि इस इंसान को ऐसा भी लगता है कि आप भी बड़े अकड़ू हो, ठीक है। देखो गाइस, प्यार प्यार है, इसमें घमंड के लिए कोई जगह नहीं है, और जिनके रिश्ते में घमंड आता है फिर वो दूरियां बढ़ती चली जाती हैं, ठीक है। यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि आप दोनों के बीच में घमंड आ चुका है, जैसे कि घमंड ही थर्ड पार्टी बन चुका है यहाँ पर, ऐसी एनर्जी है आप दोनों के बीच में। अगर ये घमंड ना होता तो ये रिश्ता बहुत खूबसूरत होता। आपके पार्टनर आपके साथ नई शुरुआत भी करना चाहते हैं, आपके साथ डेट पर जाना चाहते हैं, वो सारे सपने तो देख रहे थे कल रात, लेकिन उन सपनों को पूरा करने के लिए एक्शन तो लेना जरूरी है जो वो नहीं ले रहे थे, ठीक है। मन बहुत कर रहा था कि आपसे बात करें, लेकिन नहीं कर रहे थे। आपके पार्टनर का क्या है कि वो इंसान चाहता तो है इस रिश्ते में आगे बढ़ना, लेकिन वो चाहता है कि आपकी तरफ से शुरुआत हो, ठीक है। वो चाहता है कि जल्द से जल्द आप दोनों का रिश्ता बने, और अब तो वो कुछ चीज़ें कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए भी तैयार है जो पहले नहीं कर रहा था, ठीक है। वो चाहे कोई भी बात हो, लेकिन आपके पार्टनर का दिल कहता है कि वो आपकी तरफ वापस आए, ठीक है, इस रिश्ते की एक शुरुआत करे। और ऊपर से इस इंसान को लगता है कि आपने पहले शुरुआत करनी चाहिए। यहाँ पर ट्रस्ट इशू बहुत ज़्यादा है, या तो इस इंसान को ऐसा लगता है कि आपने उस इंसान को बहुत ज़्यादा मिन्नतें की थी पास्ट में, आपने बहुत ज़्यादा शादी को लेकर हो या इस रिश्ते को आगे बढ़ाने के बारे में हो, बहुत ज़्यादा आपने बात की थी, ठीक है, लेकिन इस इंसान ने आपकी बात नहीं मानी, ठीक है। तो इस इंसान का एक विश्वास भी नहीं रहा है कि क्या वो क्या वो मुझे माफ़ करेगी नहीं करेगी, ऐसा भी डर आपके पार्टनर के मन में कल रात दिखाई दे रहा था। आपके पार्टनर ओपन अप होना चाहते हैं गाइस, वो दिल की हर बात आपके सामने रखना चाहते हैं। वो इंसान खुद परेशान है, आपके बिना जो तड़प रहा है हर रात, वो इंसान खुद परेशान है। बैलेंस लेकर आना चाहते हैं इस रिश्ते में। अब तक अगर इस इंसान ने आपकी कोई बात नहीं मानी थी तो आपकी बातें मानना चाहते हैं, अपनी तरफ से पूरा बैलेंस करना चाहते हैं। इसको ये भी एहसास है कि वो ही कम पड़ रहा है इस रिश्ते में, आपने अपना सब कुछ दे दिया है इस रिश्ते में, वो इंसान ही कम पड़ रहा है, ये भी एहसास आपके पार्टनर को कल रात हो रहा था। आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि आपको कोई डर है, आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकलते हो। हो सकता है यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं कि आपको अपने फैमिली का डर हो सकता है, या तो कोई भी डर हो सकता है आपके मन में। आपके पार्टनर को ऐसा लगता है कि आप डरते बहुत हो, आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलने के लिए तैयार नहीं हो, और अगर ऐसे ही डरते रहोगे तो फिर हो गई शादी। ऐसा भी कुछ आपके पार्टनर को डर लग रहा था कल रात। एक तरफ तो आपका प्यार है जो इस इंसान को बहुत ज़्यादा याद आता है, जिस तरह से आपने इस इंसान को पैम्पर किया, जिस तरह से आपने इसको इतना ज़्यादा प्यार दिया भर भर के, वो सारी बातें इस इंसान को याद आती है। दूसरी तरफ इस इंसान को लगता है कि आप तो डरते हो, आप क्या शादी करोगे, आप क्या अपने घर वालों के सामने मेरे लिए बात करोगे। ऐसे भी आपके पार्टनर को कल रात बहुत ज़्यादा ख्याल आ रहे थे गाइज। और फिजिकल अट्रैक्शन भी था, ऐसा नहीं कि सिर्फ डर रहे थे या चिंता कर रहे थे, फिजिकल अट्रैक्शन भी बहुत ज़्यादा था आपके पार्टनर के मन में कल रात। मिलना इस इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है, ऐसा लग रहा था उनको। गाइस मुझे ऐसा लगता है कि ये इंसान खुद आगे बढ़ना नहीं चाहता, ठीक है, लेकिन कल रात की ये एनर्जी है और बहुत जल्द ये एनर्जी चेंज होगी, क्योंकि इंसान कंट्रोल नहीं कर पाएगा और बहुत जल्द खुद ही होकर आपकी तरफ आएगा। लेकिन कल रात की जो एनर्जी है, आपके पार्टनर कल रात कोई एक्शन नहीं ले रहे थे, सिर्फ तड़प रहे थे और चाहते थे कि वो सब कुछ हालात बदल जाए। बहुत लोग यहाँ पर ऐसे कि आपके पार्टनर के थ्रोट चक्रा में बहुत प्रॉब्लम है, ठीक है, ये इंसान दिल की बात जाहिर नहीं कर सकता, बोल नहीं सकता। इसको ये भी बड़ी प्रॉब्लम है कि बोलना तो चाहता है लेकिन बोल नहीं सकता। यहाँ पर कुछ अल्फ़ाबेट है, के अक्षर बना है, यहाँ पर आर बना है, यहाँ पर बना है ओ, और कुछ लोगों के लिए कार्मिक साइकिल भी हो सकती है। जीरो, ठीक है, इस इंसान की ज़िंदगी जीरो है आपके बिना, कुछ भी नहीं है इसके लाइफ में आपके सिवा। टी अक्षर बना है, एच अक्षर बना है, ठीक है, और यहाँ पर बना है ए, ज़्यादा ए बना है, डी अक्षर बना है, ठीक है, नंबर नाइन है, सिक्स है, टू नंबर है यहाँ पर, वन, एट एट नंबर है, किसी की कार्मिक साइकिल भी हो सकती है जो खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। ऐसे भी लोग यहाँ पर है कि किसी कार्मिक के साथ डील कर रहे हो, ऐसा भी हो सकता है। अब देखते हैं टैरो से, जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है प्लीज़ गाइज लाइक कर दो, अपने सच्चे प्यार के लिए लाइक करो, इससे होगा कुछ नहीं, मुझे मोटिवेशन मिलता है। आप भूल जाते हो लाइक करना। देखते हैं क्या होता है। कल रात किस एनर्जी में आपके पार्टनर थे। सबसे पहले हर्मिट रिवर्स आया है। देखो अपनी गलतियां इसको पता है, पता है कि ये क्या गलतियां कर रहा है, लेकिन अपनी गलतियों को कल रात मानता नहीं था ये इंसान। फाइव ऑफ पेंटाकल्स के एनर्जी है बॉटम में। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी है कि या तो पैसों की वजह से आप दोनों के बीच में दूरी आई है, ठीक है, या तो इस इंसान के पास पैसा नहीं है इसलिए ये शादी के बाद नहीं कर रहा है, ऐसा भी हो सकता है गाइस, ठीक है। The hermit reverse आ चुका है, ये जानता है कि उसकी गलतियां है लेकिन उस गलतियों को स्वीकार नहीं कर रहा है, ठीक है। और हो सकता है कि इस इंसान ने हमेशा ही आपको ना सिखाने की कोशिश की कि तुम आप जो भी कर रहे हो इसको लगता है कि तुम गलत कर रहे हो, हर वक्त तुम ये क्यों कर रहे हो, तुम वो क्यों कर रहे हो, तुम ऐसा करो, तुम वैसा करो, हमेशा इस इंसान ने आपको सिखाने की कोशिश की। इसको ऐसा लगता है कि वो ही सबसे स्मार्ट है, वो ही सबसे होशियार है और वो आपको सिखाता रहा। ऐसे भी लोग मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। और क्या है, नंबर नाइन खास हो सकता है आपके लिए। दी सन, देखो गाइज आपके पार्टनर को ये एहसास तो हो रहा था कि इस रिश्ते का फ्यूचर बहुत ब्राइट हो सकता है अगर ये रिश्ता आगे बढ़े तो। एक बात ये भी है कि इस इंसान को ये भी कल रात समझ में आया कि उसकी सारी खुशी आपसे जुड़ी है, वो आपके बिना खुश नहीं रह सकता, ठीक है। वो अगर इस रिश्ते में आगे बढ़ेगा तो ही उसको हैप्पीनेस मिलेगा। ये भी एनर्जी यहाँ पर है कि आपके पार्टनर को समझ में आ चुका है कि उसकी खुशियां कहाँ है, ठीक है। दी सन की एनर्जी है और किंग ऑफ पेंटाकल्स स्टेबिलिटी लेकर आना चाहते हैं इस रिश्ते में। अब तक आपके पार्टनर हो सकता है कि फाइनेंशियल प्रॉब्लम से जूझ रहे थे, तो इस इंसान ने कल रात बहुत कुछ ऐसे फैसले कर लिए हैं या बहुत कुछ डिसाइड कर लिया है कि उनको अब पैसों के लिए या इस रिश्ते के लिए आगे क्या करना है। हो सकता है कोई बिजनेस प्लान वो बना रहे थे कल रात, ऐसा भी हो सकता है गाइस। राशि यहाँ पर टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न है। पेज ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। आपके पर्सन कल रात आपके ऊपर नजर रख रहे थे। कल रात आपके पर्सन बहुत ज्यादा ऑनलाइन थे, बहुत देर तक ये इंसान ऑनलाइन रहा, आपको देखता रहा, आप ऑनलाइन हो नहीं हो सब कुछ जानने की इसने कोशिश की, ठीक है। और राशि है यहाँ पर लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनी। सारे के सारे कार्ड्स क्लैरिफाई कर लेते हैं। King of pentacles, please universe guide करे, क्यों है यहाँ पर king of pentacles.
एट ऑफ कप्स, डेफिनेटली बहुत लोग यहाँ पर ऐसे ही है कि आपके पार्टनर पैसों की वजह से, अपने फाइनेंस की वजह से या कुछ करने के ओड़ में आपसे दूर चला गया था। ये इंसान पैसा कमाना चाहता था, बिजनेस स्टार्ट करना चाहता था, ऐसा कुछ करना चाहता था जिससे उसके फाइनेंस में स्टेबिलिटी आए, ठीक है, और इसलिए वो इंसान आपसे दूर चला गया था। और जो लोग दूर चले गए हैं, ठीक है, जिनके भी पार्टनर दूर चले गए हैं, उनको कल रात अपनी हर गलती का बहुत ज़्यादा रिग्रेट हो रहा था और वो इंसान अब वापस आने की तैयारी में है, इस रिश्ते में स्टेबिलिटी लेकर आने की तैयारी में है। एट ऑफ कप्स के एनर्जी आपके पार्टनर डिप्रेस सा फील कर रहे थे, उनको बिल्कुल खुश नहीं है आपके बिना, उनको लगता है कि उसके बिना नहीं जी सकता। एट ऑफ कप्स की एनर्जी है Cancer, Scorpio, Pisces. Definitely guys आपके पर्सन को देखो गलतियां खुद की है लेकिन उस गलतियों का एहसास नहीं हो रहा है। उसको क्लैरिफाई जब हमने किया तो पेज ऑफ कप्स, लेकिन इंसान इतना तो समझ पाया है कि उनको अब आपकी तरफ आना ही पड़ेगा, कॉल मैसेज करना ही पड़ेगा। कल रात भी इसका मन बहुत कर रहा था कि आपको कॉल करे, मैसेज करे, लेकिन जैसे कि मैंने बोला कि इंसान खुद को बहुत ग्रेट समझता है, खुद को ही बहुत स्मार्ट समझता है, इसको लगता है कि दूसरे तो बेवकूफ़ है, बस यही होशियार है यक, ठीक है। तो इस एनर्जी में, इस एटीट्यूड में आपके पार्टनर रहते हैं, लेकिन कॉल मैसेज करने का मन तो बहुत कर रहा था आपके पार्टनर का। राशि वापस कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी है। आपके पार्टनर को पता है कि उसकी सारी हैप्पीनेस, उसकी सारी खुशी आपके साथ है और अगर वो आपके पास नहीं जाएगा तो यूं ही रात भर जागता रहेगा, तड़पता रहेगा, डिप्रेशन सा उसका हाल होगा, एंजाइटी होगी, वो कभी भी खुश नहीं रह पाएगा आपके बिना। सन के कार्ड को क्लैरिफाई किया, नाइन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है। ये इंसान कल रात भर सोया नहीं है, तड़पता रहा है और उसको बार बार ये एहसास हुआ कि अगर वो आपके बिना रहेगा तो ऐसे ही तड़पता रहेगा, उसको कभी नींद नहीं आएगी, ठीक है। तो आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा एंजाइटी फील कर रहे थे कल रात। नाइन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, नाइन नंबर बार बार यहाँ पर आ रहा है, नाइन नंबर बहुत खास हो सकता है आपके लिए। The hierophant, देखो पेज ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, उसको क्लैरिफाई किया तो द हायरोफेंट, आपके पर्सन को या तो शक होता है आपके ऊपर कि आपके लाइफ में कोई और है, इसको क्लैरिफाई किया। कल रात आपके पार्टनर आपके ऊपर बहुत नजर रख रहे थे, वॉच रख रहे थे। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे कि आपके पार्टनर को लगता है कि आपके पास दो दो ऑप्शन है, उनको लगता है कि आप किसी और से बात करते हो, या तो आपके पर्सन कल रात बड़े परेशान थे कि अगर मैं कॉल मैसेज करूंगा तो क्या उसका परिवार, ठीक है, या तो आपके परिवार की चिंता कर रहे थे या तो खुद के परिवार की चिंता कर रहे थे, ठीक है। तो क्या परिवार मानेगा नहीं मानेगा, इस बारे में भी बड़ी चिंतित थे आपके पार्टनर कल रात।
और बॉटम में भी नाइन ऑफ वॉन्ड्स है। नाइन नंबर बार बार यहाँ पर नाइन नंबर आ रहा है, जैसे कि कार्मिक साइकिल कंप्लीट हो चुके हैं और एक नेक्स्ट साइकिल स्टार्ट होने वाले हैं। नाइन ऑफ वॉन्ड्स के एनर्जी बता रही कि कल रात आपके पार्टनर कुछ बातों को क्लैरिफाई करने के मूड में थे, उनको ऐसा लग रहा था कुछ गलतफहमियों को दूर करना चाहिए, आपके मन में कोई गलतफहमियां हुई है, ऐसा आपके पार्टनर को फील हो रहा था। अब देखते हैं आपके लिए क्या गाइडेंस है, यूनिवर्स आपको क्या संदेश देना चाहते हैं। सबसे पहले आपको लाइफ में आगे बढ़ने के लिए कहा जा रहा है, आपको स्टक नहीं रहना है, ठीक है। यही सही वक्त है अब लाइफ में आगे बढ़ने का। नंबर फोर, नंबर थ्री खास हो सकता है आपके लिए। आपको अपने अंदर बहुत ज़्यादा चेंज लेकर आने की आवश्यकता है। यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी हैं कि हर वक्त दूसरों के लिए सैक्रिफाइस करते आए हो, हर वक्त, तो ये भी बंद कर देना है। आपकी अपनी भी ज़िंदगी है, आपकी भी इच्छाएं हैं, हर किसी के लिए सैक्रिफाइस आप नहीं कर सकते और अपने अंदर थोड़े बदलाव लेकर आने के लिए आपको कहा जा रहा है। आपको इस दर्द से बाहर निकलना होगा। बहुत लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि बहुत अकेले पड़ गए हो, बहुत ज़्यादा दुखी हो और आपको इस दर्द से निकलना चाहिए। आपको खुद को इस अकेलेपन से बाहर निकलने के लिए हो सकता है कि आपको ज़रूरत पड़े किसी अपने दोस्तों से बात करने की, तो करो, लेकिन इस दर्द से, इस पेन से बाहर निकलने के लिए आपको किसी से बात करनी चाहिए, चाहे अपने घर वालों के साथ टाइम स्पेंड करो या अपने दोस्तों के साथ, लेकिन ऐसा अकेलेपन से बाहर निकलो, अपने आप को संतुलन, संतुलन में लेकर आने की आवश्यकता है गाइस। और क्या है, ईश्वर, यूनिवर्स आपको कहते हैं कि आप बहुत ज़्यादा भोले हो। बॉटम में भी देखो द लेकअप, देखो गाइस आप बहुत भोले हो। आपका क्या प्रॉब्लम है कि आपको हर चमकती हुई चीज़ सोना ही दिखाई देता है। कोई भी इंसान अगर मीठी मीठी बात आपसे करे तो आपको लगता है कि अरे इससे अच्छा तो कोई हो ही नहीं सकता। मतलब सामने वाला इंसान मीठी मीठी बात करता है आपसे और आपको लगता है कि उससे अच्छा कोई आपका फ्रेंड हो नहीं सकता। दूसरी बात, ईश्वर आपसे कहते हैं कि किसी के ऊपर भी आपको डिपेंड नहीं रहना है, ना इमोशनली डिपेंड रहना है ना फाइनेंशियली। आपको इंडिपेंडेंट होने की आवश्यकता है। और यहाँ पर ऑल that glitters बता रहे कि यूनिवर्स आपको बताना चाहते हैं कि आप ना धोखा मत खाओ, आपको लोगों को पहचानने की ताकत होनी चाहिए, आपके अंदर लोगों को परखने की, ठीक है। अ, हो सकता है कि आपने बहुत बार सिर्फ आपके पार्टनर के बारे में नहीं, ओवरऑल लाइफ में जो भी लोग आपके ज़िंदगी में आते हैं, हो सकता है कि आप गलत लोगों को सही मानते हो और सही लोगों को गलत मानते हो। हो सकता है कि कोई मीठी मीठी बात करता है आपके साथ और आपको ऐसा लगता है कि अरे इससे अच्छा कोई इंसान नहीं हो सकता। तो हर चमकती हुई चीज़ सोना नहीं होता, वैसे हर मीठी मीठी बातें करने वाले लोग अच्छे नहीं होते, उनके मन में छल कपट है और वो आपको दिखाई नहीं देता है, आप बहुत भोले हो। तो जागो, अवेयरनेस लेकर आओ अपने अंदर, कौन अपना है कौन पराया है, इसको जानने की कोशिश करो, ठीक है। I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो। Like, share and subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।